पहले वान टीवी लिया उसके बार दो टीवी लिया अभी यह चार टीवी लेना पड़ा हो दस टीवी बाकी है कितना स्पेस चाहिया यार तो दोस्तो आज में इस वीडियो में यह सीगेट बैकाप प्लास हब 4TB external hard disk drive का unboxing करने वाला हूं और इसका speed test करके आप लोगों को दिखाने वाला हूं और दोस्तो रेगुलर जैसे external hard disk का size होता है यहाँ पे देख सकते हैं छोटा है और इसका weight भी बहुत कम है इसका size उतना छोटा नहीं है और weight भी जादा है देख सकते हैं यहाँ पे size बहुत ही बढ़ा है और यहाँ पे देखिए सभी तरफ से यह बढ़ा है और weight भी इसका जा से वो मैं आपको बता देता हूँ जैसे के sigate का यह छोटा सा external hard disk इसका speed maximum 120 mbps तक ही जाता है इसका मैंने एक video बना है वो video आप देख सकते हैं मैंने नीचे decision पे link दे दिया है और उपर eye button पे भी link दे दिया है वहाँ से आप check कर सकते हैं लेकिन इसका speed इससे जादा होता है क train drive वगेरा सब कुछ connect कर सकते हैं और सिर्फ इतना ही नहीं आप यहां से अपने smartphone को भी charge कर सकते हैं जो की बहुत ही अच्छी बात है तो अगर आप desktop के लिए एक external hard disk लेना चाते हैं जिसको आप हमेशा connect करके desk में रखना चाते हैं बट कभी-कभी आप इसको carry करके इधर desktop पे ports कम पर जाता है लेकिन आप अगर यह external hard disk use करेंगे तो यहां पे दो extra easy port दिया गया है तो यह बहुत ही useful रहेगा आपके लिए लेकिन आप अगर बहुत travel वगड़ा करते हैं travel वगड़ा करते वक्त आपको अगर external hard disk की जरूरत परे तो आप यह वाला ले सकते हैं और इ प्राइसिस का बहुत ही बढ़िया है यह 2 tv का external hard disk 50084 में मिल रहा है और सिर्फ 2000 extra देने से आपको 4 tv मिल रहा है तो प्राइसिस का बहुत ही बढ़िया है आप अगर इन में से कोई भी external hard disk purchase करना चाते हैं तो मैंने नीचे description पे link दे जिया है वहां से आप purchase कर सकते हैं तो चलि पहले plastic wrap को हटा देते हैं तो यह रहा हमारा box यहां पर नाम देख सकते हैं सीगेट backup plus hub यह external hard disk के साथ साथ यह USB hub भी है यहां पर देख सकते हैं desktop storage with integrated USB hub यहां पर देख सकते हैं 4 tv और यहां पर इसके साथ 2 month का adobe creative cloud photography plan free में दिया गया है यहां पे पीछे की तरफ एक picture देख स support करता है USB 2.0 और 3.0 दोनों support करता है और उपर की तरफ यहां पर देख सकते हैं तीन सल का warranty दिया गया है बॉक्स में और कुछ खास नहीं है तो चलिए भी सिल को ओपन कर लेते हैं कि निकल जा यार बहुत आइट है तो वास को ओपन कर यहां पर अंदर देख सकते हैं हमारा और यहां पर quality दिया गया है इसको आप चाहें तो सकते हैं तो यह रहा हमा आरा hard डिस्क अंदर और क्या क्या है देख लेते हैं यह कुछ ट्रेश पेवर्वाक्स है और यहाँ पे यहाँ पे में दिया गया है उसके बाड़े में में दिया видy mकरना तो आप यहां पे टीइप बाइ सब्रता क्रेद दिया हुआ है देख सकते हों आणन दो हर्ट शब्र वेक्व नहीं है तो यहाँ पे यह पावर अडप्टर है यहाँ पे डेटा ट्रांसफर के लिए USB Cable दिया गया है और इस MALE क्या हुर्ट क्यों के छुछ को न heterobuses है तो यहाँ पे एक पावर अडप्टर दिया गया है इसका यहाँ पे आउटपूट देख सकते हैं 12V 3A और यहां पे बहुत सारे कंट्रीज के लिए यहां पे अब जिस कंट्रीज पे रहेंगे उसके लिए यह क्लिप दिया गया है तो इंडिया के लिए यह लगेगा इसको भी लगा देते हैं यहां पे पुछ करके आपको खोलना है उपर की तर यहां पे हानीकॉंब डिजाइन दिया गया है इस तरफ कोई भी एरविंट नहीं है इस तरफ एरविंट दिया गया है हीट मैंजमेंट के लिए यहां पे यहां पे यहां पे सब जगा पे दिया गया है इस तरफ देखिए पावर देने के लिए पोर्ट दिया गया है और य इसको हटादेते हैं, एकदम देखे, glossy finishing दिया गया है, इस तरब भी है, इसको भी हटादेते हैं, दुस्तो प्लास्टिक रैप हटादेना चाहिए, क्योंकि अगर हाट्डिक्स बहुत हीट हो गया, तो ये प्लास्टिक रैप प्राब्लिम कर सकता है, तो पहले इसको प्लाग कर देते हैं अभी यहां पर data transfer के लिए जो cable दिया गया है बहुत ही लंबा दिया गया है 4 feet का cable दिया गया है और मेरे पास और भी external hard disk है सबका यह data cable देखिए बहुत ही छोटा है और केविल का एक तरफ type B और दूसरी तरफ यहां पर type A दिया गया है 3.0 तो अभी यह connect कर देते हैं connect करते ही यहां पर देखिए hard disk पे जो logo था वो जल रहा है तो यहां पर इसका name देख सकते हैं cget backup plus drive और टोटल यहां पर आपको 3.63 tv space मिल जाता है उसके बाद drive ओपन करते ही यहां पर यह सब files and folders आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर देखिए warranty के बारे में एक video दिया गया है उसके बाद यहां पर देखिए आप windows user हो तो यहां पर start here करके एक exe file दिया गया है उसको open करके इस hard disk को आप register कर देंगे तो आपको warranty में कोई problem नहीं होगा तो अभी यह करके दिखा देते हैं आपको Seagate का official website open हो गया है यहां पर fast name last name email id पूट कर देते हैं उसके बाद देखिए यहां पर toolkit नाम का एक Seagate का software है वो आप चाहे तो download कर सकते हैं मैं यहां पर download करके दिखा देता हूँ यहां पर देखिए यह software को use करके आप इस hard disk का backup ले सकते हैं restore कर सकते हैं और इस hard disk का mirror या clone भी कर सकते हैं यह तीनों option आपको यहां पर मिल जाता है लेकिन यहां पर encryption का option नहीं मिलता है आपको जो पहले दो TV का external hard disk दिखाया था उसका मैंने एक video बना है आप देख सकते हैं वहां पर encryption का option मिल जाता है लेकिन इसमें encryption का option नहीं मिलता है उसके बाद next करते हैं देखे यह registration process successfully हो गया है registration करने के बाद आपके पास एक mail चला जाएगा उस email को आप save करके रख दीजिएगा बाद में warranty claim करने के लिए काम आ सकता है उसके बाद यहां पर आप mode पे click करेंगे तो यहां पर adobe creative cloud का जो दो महिने का free subscription दिया गया है वो यहां से आप redeem कर सकते हैं उसके बाद आप अगर Mac user हो तो यहां पर देखिए एक folder दिया गया है वो open करके आप यह process कर सकते हैं अभी इसका benchmark result दिखा देते हैं मैं यहां पर crystal disk mark software का use कर रहा हूं यहां पर देख सकते हैं G drive पे मेला external hard disk है तो पहले G drive select कर लेते हैं उसके बाद जो भी settings है वो default रखते हैं उसके बाद wall पर क्लिक करके process start करते हैं तो यह थोड़ा time लगेगा मैं video थोड़ा fast कर देता हूँ तो process complete हो गया है तो यहां पर sequential read speed देख सकते हैं 194.88 और right speed देख सकते हैं 182.46 जो की बहुत ही अच्छा एक speed है तो अभी दोस्तो real time में copy paste करने में कितना speed देता है वो test करके देख लेते हैं तो test करने के लिए यहां पर देखे मेरे पास एक 4.37 gb का video file है तो अभी इसको copy करके external hard disk पे paste करता हूँ तो यहां पर देखे बहुत ही अच्छा speed दे रहा है तो यहां पर real time पर 183 mvps maximum speed गया था तो अभी इसको external hard disk से मेरे desktop पे copy करके दिखा देता हूँ तो यहां पर भी देख रहे हैं 183 maximum speed गया है तो जो कि बहुत ही अच्छा एक speed है और ऐसा नहीं है कि speed up-down हो रहा है constantly same speed दे रहा है तो यह बहुत ही अच्छी बात है और आप यहां पर 4K वीडियो भी बहुत अच्छी तरह से play कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं मैंने gopro hero 8 का एक 4K वीडियो चलाया है जो कि बहुत ही अच्छी तरह से चल रहा है अभी यहां पर जो usb hub का feature दिया गया है बहुत होड़ा आपको दिखा देते हैं इसको यूज करके आप अपना smartphone चार्ज कर सकते हैं वह दिखा देते हैं देखिए यहां पर charging चालू हो गया उसके बाद यहां पर देख सकते हैं दूसरा external hard disk भी आप इसके साथ connect कर सकते हैं आप card reader connect कर सकते हैं तो एक साथ दोनों device को भी connect कर सकते हैं आपको थुड़ा दिखा देते हैं यहां पर पहले pen drive connect कर देते हैं यह पर देख सकते हैं यह हमारा hard disk है Seagat का और यहां पर देखिए पैनडराइब यहां पर सो कर रहा है अभी यहां पर دो टीवी सिगैत का जो external hard disk है वह भी connect करके दिखा देते हैं यहां पे देखिए यह हमारा 4 TV का external hard disk है और यहां पे देखिए यह 2 TV का external hard disk है और नीचे यहां पे pen drive सभी एक साथ show कर रहा है अभी आपको एक चीज़ दिखा देते हैं आप अगर यह 4 TV का external hard disk remove भी कर देंगे तब भी यह 2 device show करेगा यहां पे क्यूंकि यहां पे extra power source दिया देखिए हमारा 4 TV का hard disk यहां पे remove कर दिया फिर भी यहां पे 2 devices जो connect किया हुआ है वो यहां पे show कर रहा है तो यह एक बहुत ही अच्छा feature है दोस्तों तो वीडियो इतना तक ही दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please press the like button अपने दोस्तों के साथ जरूर को share कीजिएगा और इसके बारे में कोई सवाल हो तो आप नीचे comment section में जरूर पूछ सकते हैं और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि ऐसी interesting videos में लाता रहता हूँ तो thank you दोस्तों वीडियो इतना तक ही फिर में लेंगे next वीडियो में तब तक के चैनल के लिए।